अब मेरी तरह रिस्ट से इश्क है तो खूद बढ़ो या तो डूब हो गया तो उड़ो गया कि नई कंपनी का यह होता है बाई एक बार गिरा ना जब ऐसे मार्केट क्रैश होते हैं तो बहुत से लोग डर जाते हैं लेकिन बेस्ट इन्वेस्टर्स प्रे करते हैं कि एक बार बस एक बार दुबारा मार्केट क्रैश हो जाए उनके जीते जी और उसके कारण जो हमें प्राइस मिले अई प्रेश देट हपने लिए इन करोण रुपे को कमाने के लिए और फिर हम इन में पैटर्न ढूणेंगे ये डिसाइड करने के लिए कि अगर अब मार्केट क्रैश होता है तो हमें कौन से स्टॉक्स लेने चाहिए अब अगर हमें इन मास्टर इंवेस्टर्स की स्ट्राइजी समझनी है तो हमें दो टर्म्स क्लियर होनी चाहिए और ये हैं लॉंग पोजिशन और शॉट पोजिशन लॉंग पोजिशन नॉमली सबको पता है कि कमपनी के शेर सस्टे प्राइज में लो और फ्यूचर में उसे महें प्राइज में सेल कर दो और कल उसे सस्ते में खरीद लो यानि आजा पहले market से 10,000 पी के shares बेच दोगे और उसके बाद future में जब share का price गिर के 5000 पे हो जाएगा तो आपका profit 5000 रुपीज होगा अब आप में से कई लोग सोचते होंगे कि ये कैसे हो सकता है मैं पहले share कैसे बेच सकता हूँ अगर मैंने share खरीदे ही नहीं है तो बट जिने नहीं clear है trust me this is possible इस concept पर कभी हम बाद में वीडियो बनाएंगे बट अभी हम market crash में master investors की strategy देखते हैं तो सबसे पहली case study है the big shot, the guy who made hundred million dollars Michael Burry का जन्म California में हुआ था और बचपन में दो साल की उमर में ही इन्हें retinoblastoma की बिमारी होगी जिसकी वज़े से इनकी एक आंख चली गए और इन्हें उसकी जगा कांच की आंख लगानी पड़ी इन्होंने finance की पढ़ाई करने के बाद doctor की भी पढ़ाई करी Vanderbilt University School of Medicine से लेकिन हर शाम को ये investing सीखते रहते थे Burry ने खुद के लिए एक investor की reputation बना ली थी इनका कहना था कि ये the intelligent investor book की philosophy पर चलते हैं और company की actual value निकालते हैं तब ही कोई decision लेते हैं 2000 में इन्होंने अपने friends और family वालों से पैसे लेकर एक hedge fund खोला जिसे नाम दिया गया Sion Capital पहले साल में ही इन्होंने अपने investors को बहुत पैसे कमा के दी जहांपर अमेरिका का S&P 500 fund 11% से increase होता था तो इनका hedge fund 55% से increase हुआ Actually internet bubble के time में ये देखते थे कि कई internet companies fundamentally बहुत ही losses में हैं लेकिन उनकी valuation बहुत ज़ादा चल रही है इन्हें पता था कि इन company का price गिरेगा ही गिरेगा इसलिए ये इन companies के price को short कर देते थे और अपने investors को बहुत पैसे कमा के देते थे जब S&P 500 index fund 22.1% से डूब गया था इसके बावजूद इनका hedge fund positive 16% में था लेकिन इनोंने खुद के लिए 700 क्रोड रुपे और इस सारी wealth तब बनाई जब इनोंने अमेरिका के सारे real estate को short किया Actually 2005 में इनोंने एक pattern देखा कि बड़े-बड़े banks common लोगों को घर के लिए loan दे रहे थे लेकिन Michael को पता था कि अगर बहुत सारे लोगों ने एक साथ loan के पैसे नहीं दिये तो ये market ज़रूर crash करेगी इसलिए इनोंने इसे short कर दिया I hope you can feel this इस short का मतलब था कि इनोंने अमेरिका की economy वर bet लगाई थी कि वो पूरी की पूरी crash हो जाएगी और ये सही निकले 2008 में ये market crash हुआ और इसे the great recession नाम दिया गया इसका fact सिर्फ US में नहीं बलकि पूरी दुनिया में हुआ लाखों लोगों ने अपनी job खो दी, बहुत लोगों ने suicide किया बट Mr. Michael Burry ने 700 करोड रुपे कमाए और अपने investors को 4900 करोड रुपीज कमा के दी अगर टाइम मिले तो उस पर बहुत amazing movie है The Big Shot इसे आप जरूर देखिएगा Next case study आती है राकेश जुन्जुनवाला हर्शद महता scam 1992 इंडिया के Warren Buffett राकेश जुन्जुनवाला का investment में इंटरेस्ट तब आया जब उन्होंने दिखा कि उनके डाइड अपने दोस्तों से investment की बाते करते हैं Mr. जुन्जुनवाला के डाइड ने ने कभी भी investing के लिए पैसे नहीं दिये और किसी से भी उधार मागने के लिए मना कर दिया जुन्जुनवाला ने अपने भाई के client से पैसे लिए और उसे promise किया कि वोसे bank deposit से जाधा return देंगे 1986 में उन्होंने अपना सबसे बड़ा profit earn किया जब उन्होंने टाटा टी के 5,000 shares लिए 43 रूपीज पर share के हिसाब से जिसकी value सिर्फ तीन महीने में 1,43 रूपीज हो गे और उन्होंने अपने पैसों को 3 times कर दिया इन 3 सालों में Mr. जुन्जुनवाला ने 20 से 25 लाग रुपे कमा लिये थे अगले कुछ सालों में इन्होंने काफी companies में invest किया जैसी कि टाइटन, क्राइसल, प्राज इंडस्ट्रीज, और उबिंदो फार्मा एंड इन्सी सी लेकिन राखी जुन-जुनवाला कहते हैं कि इन्होंने सबसे जादा पैसे हर्शद महिता स्काम के टाइम में बनाए हर्शद महिता के समय पर how you tackle the market तो सवाल ये है कि इस टाइम इन्होंने क्या strategy यूज करी थी तो जब सुचेता दलाल ने टाइमस ऑफ इंडिया में हर्शद महिता का स्काम पब्लिश किया तो स्टॉक मार्केट क्रैश कर गए सेंसिक्स की वैल्यू साधे 4,000 से 1980 पहुंच गी जब स्टॉक का प्राइस बहुत ही गिने लग गया तो इस वक्त पर राके जुझुन वाला और राधा किशन दमानी ने स्टॉक्स को शॉट कर दिया और बहुत पैसे कमाए वैसे इन ही पैसों को मिस्टर दमानी ने यूज़ करके बीमार्ट खोलने के लिए यूज़ किया और आज वो मल्टी बिलियर है इसके बाद आते हैं इनसे भी बड़ी ट्रेड में दे बिल आकमें जिन्होंने करोना के टाइम में सबसे बड़ी ट्रेड की और सिर्फ एक ट्रेड में 2.9 बिलियर डॉलर्स कमाए इनके डाड एक रियल इस्टेट फिनेंसिंग फर्म के चेर्में थी 1988 में बिल ने हावर्ट कॉलेज से सोचल स्टेडीज में बैचलर की डिग्री ली बिल वार्रन बफेट से बहुत इंप्रेस्ट थे और इन्हें अपने डाड के बिजनस में काम नहीं करना था इसलिए इन्होंने खुद की एक इन्वेस्टमेंट फर्म खोली जिसका नाम था इसके बाद यह हमेशा एक चीज़ करते थे अगर इन्हें लगता था कि कोई कंपनी ओवर वैलूड है तो यह उसको शॉट कर देते और पब्लीकली उस कंपनी के बारे में बहुत बहुत बुरा भला गयते ताकि सारे इन्वेस्टेर्स उस कंपनी के शेर सेल कर दें जिसकी पता था कि यह वायरेस कम से कम 50% वर्ल्ड पॉपलिशन को एफेक्ट करेगा फिर पब्लीकली कहा कि गवर्मेंट को USA में लॉकडाउन कर देना चाहिए और जब ऐसा हुआ तो 30 दिन के अंदर इन्होंने अपनी इन्वेस्टमेंट को 100 टाइम्स कर दिया इन्होंने इसी पै कौंपिउटरिज की मदद से किया जाता है क्योंकि गोल्ड के टुकडे इतने चोटे हैं कि कि ह्योमन जिन गोल्ड कै टुकडे को देख नहीं सकते हैं जिनने बाद में ट्रेडिंग प्रसंद आगी और इन्होंने मैच को ट्रेडिंग में यूज करना चाहा। जेम साइवन्स का सिंपल सा फंडा है कि अगर सच में ट्रेडिंग करते समय हुमन इमोशन्स को चार्ट की मदद से प्रेडेट किया जा सकता हैं तो इन ही पैटन्स को कम्प्यूटर जादा बैटर तरीके से प्रेडेट कर सकते हैं। इसलिए इन्होंने एक हेज़ फंड बनाया, उसके अंडर एक मेडेलियन फंड बनाया, जिसमें 75 से भी जादा पीएच डीज हैं और इवन नोबल लॉरियेट्स भी हैं। ये लोग कम्प्यूटर के अलगोरिदम की मदद से मार्केट क्रेश को प्रेडेट करते हैं, जो नॉर्मल ट्रेडर भी नहीं कर पाते हैं। इस फंड ने एनुली 40% का रिटर्न दिया हैं, यानि Wall and Buffett की रिटर्न से दो गुना, इनके उपर ये बुक भी लिखे चा चुकी है, तो अगीन, पैसा तो ये जादा क्रेश में ही बनाते हैं, बट अल्गोरिदम की मदद से। तो सबसे important सवाल ये है कि फिर हम shares कौन से ख्रीदें। ओके तो next आता है, what should we buy? ओके तो main सवाल ये है कि अगर market crash होती है, तो हम कौन से shares ख्रीदें। देखिए मैं कोई financial advisor नहीं हूँ, इसलिए decision तो आपको खुद ही लेना पड़ेगा। लेकिन अगर मैं अपनी बात करूँ तो मुझे ये समझ आता है कि Michael Burry और Bill Ackman ने market को time करने की कोशिश की। यानि उन्होंने ये predate करने की कोशिश करी कि market exactly गिरेगी कब। अगर हम Michael Burry की बात करें तो उन्होंने प्रिड़ेट किया था कि 2007 में real estate की market गिरेगी। इसके बाद इनके fund में जिन लोगोंने पैसे invest करे थे उन्होंने इनका जीना हराम कर दिया था। लेकिन इनके लिए lucky लिए 2008 में actual में market crash हो गई और सब ने खूप ऐसे कमाई। अगर Bill Ackman की बात करें तो उन्होंने पहले Herbalife company के shares को short किया था और public में आके इस company की बहुत बेस्ती करी। लेकिन इसके बावजूद Herbalife का stock price नहीं गिरा और इन्हें करीबन 760 million dollars का नुक्सान हुआ। मगर यह attempt इन्होंने दुबारा करोना में किया और इस बार यह successful हूए। और अगर हम Jim Simons की trading skill को copy करना चाते हैं तो यह एक बेवकूफी है। तो जहां तक मेरा सवाल है मैं यह सोचता हूँ कि मैं market को predict करने की कोशिश नहीं करूँगा। यह कब गिरेगी या कब बढ़ेगी। हाँ अगर यह किसी भी reason से गिर जाते हैं तो मैं दो काम कर सकता हूँ। अगर मैंने पहले से कोई company के analysis की है कि company stable है लेकिन market crash की वरत से उसका price कम हुआ है तो मैं उसके बहुत shares करे दूँआ। अगर मैंने कोई analysis नहीं करी तो इस वक्त पर मैं nifty 50 में जरूर इंवेस्ट करूँआ। जिसमें मुझे 100% accurate होने की जरूरत नहीं है। अगर सस्ते में भी मुझे units मिल जाते हैं तो मैं उसे long term तक hold कर सकता हूँ। बाकी आप लोग भी अपने thoughts ज़रूर शेर करें ताकि बाकी लोग भी उसे पढ़कर अपनी brain exercise कर पाएं कि वो क्या क्या कर सकते हैं। दोस्तों अभी जो हम कर सकते हैं वो यह है कि हम history से सीखें। वो कहवत है ना कि history does not repeat, but it rhymes. Exactly same situation तो दुबारा नहीं आएगी, लेकिन कुछ pattern तो हमें मिल ही जाएंगे। इसलिए बहुत से books पड़ो और अपने free time को waste मत करो। हमने Google application बनाई हैं और अगर आप subscription नहीं लेना चाहते तो free वाली summary सुनो। और इस application में 180 plus free book summaries available हैं। और हर हफ़ते हम इसमें एक free summary add करते रहते हैं। देखो जब actual में market cash आता है तो decision making बहुत मुश्किल हो जाती है। इसलिए ये वीडियो अपने friend or family member के साथ जरूर शेर करें। ताकि आप दोनों मिलकर उस panic वाले time में समझदारी से कोई action ले सके। जल्दी हम आपसे दुबारा मिलेंगी जय हिंद।